तो गाइस आज चुके एक और नई वीडियो में तो इस वीडियो में फिर से एक आडीनो के ऊपर ही रोड मेप लेक्ट आया हूँ पिछले वीडियो में बेसिक आडीनो के कैसा सिखना है उसके उपर मैंने वीडियो बनाया था कि बेसिक अगर सिखना है तो उसके लिए कौन स जानकारी चाहिए by तो बहुत वीडियो के लिए अप हमाने चानल को भी सब्सक्राब कर सकताई हैं लिकला है कि मैंने कोई दिन पहले ही चैनल स्टाट के चले अपने टॉपिक पर आता है कि आडिनो को कैसे सीखना उसके हिसाब से मैंने एक रोड मैप बना करका है मैंने यहां पर तो आप यहां से फॉलो कर सकते हैं आप इसमें जितना भी बता है उतना आप जरूर सीखें उसके अलाव इंट्रोडएक्ण सबसे पह्ले सीखना ठीक है यानündव कि उसका इंट्रोडएक्शन आपको आना जरूरी है तब तो उसके बारे ह Broad पता चलेगा ना उसके बाद अगर जैसे आपको लोग इंट्रोडक्शन चीड गये हैं तो उसके बाद सबसे पहला आपको वह जो भी प्रग्राम बनाना है जो भी प्रोजेक्ट बनाना वह एले डी ब्लिंग का प्रोजेक्ट होगा स्वरी यहां पर गलती हो गया है ठीक है यहनी कि एक LED को हम लोग कैसे ब्लिंग करवा सकते हैं उसके लिए आपको यहां पे पहला प्रोग्राम बनाना है उसके बाद हम चलते हैं BME 280 जो कि आपको तेंप्रेटर नापके देतां यह इसका भी आप सकते हैं । यह भी एक design इसको बारे में आप सिख सकते हैं। कमपास को हम लोग कैसे बना सकते हैं उसका मेधनोे का BEना सकते हैं। और आपको नहीं समझ्वारा कि मैं कौम सी डिस्प्ले की बात करना हूं तो अगर मैं सच करकर दिखाऊँ तो आपको पूरा अच्छा से समझ्वार कि IS सिखना क्या एक है इसमें ठीक है तो दो क्या इस तरह से डिश्प्ले होती है जिसमें की eight crossets इधर से भी आट और इहां पर यहां पर लिखना है तो हम लोग क्या कर सकते हैं यह सारी यह लिखा जाएगी तो आपको इस वाली एलिस्टीडी में आपको यही सिखना है कि इसके अंदर हम लोग कैसे करेंगे और कौन अपने हिसाब से कोई से कैसे बनाएंगे अमाले कि आप अब इसके बारे में आप लोग जानता होंगे कि दिवाली में जो भी एलेडी स्ट्रिफ त हम लोग लाते हैं वो कहांसा होता है और इसके बारे में अगर थोड़ा से बता और एक मिन्ट पर चलते हैं और इसके बाद देखते हैं कि एलेडे स्ट्रीप कैसी होती है तो इसका भी हम लुक्प प्रोग्रामिंग करे क्या कर सकते हैं कि इसमें जो भी बहुत सारे इफक्ट डाल सकते हैं अब अब अगर जलाओगे तो आप सिंपल सा एक कलर जलते रहाए कि एक लेट जले एक लेट बंद रहे एक लेट जले लेट बंद रहे तो इस तरह से भी कर सकते हैं ठीक है आप जिस तरह से आप इफेक्ट बनाना चाहते हैं उस तरह से कर सकते हैं » DC Motor के बारे में हम लोग सिख सकते हैं Stipper Motor के ऊपर हम लोग ने वी Beautiful है बना चुकह वो वीडियो आप देख सकते हैं उसके बाद एक वाइफाय करंख सकते हैं कि देख सकते हैं कि यह इस तरह से एक module होता है जिसमें की wifi भी होती है और इस से हम लोग Wifi के के बार में आप लोग जानना चाहिए ठीक है उसको आना चाहिए उसके बाद चलते हैं आगे की आगला कौन सा हम लोग है लेक संसर सिख सकते हैं तो पीछले वीडियो में नहीं बताया था कि फ्लेक संसर होता क्या है तो मैं इस वीडियो में बता दता हूं कि फ्लेक संसर काम क इतना तो वह बता देगा कि यहां में कितना flex sensor मोला और इसके हिसार्फ से कोई भी robotics hand बना सकते हैं उसीतर से rotary encoder होता है उसके बार मनें किपएड के बार में सिख सकते हैं अगर हम देखा होगाक की कीपएड क्या हता है तो एक कीपेड करके मैं आड़ीन लिखूंगा थाकि आड़ीन हाली कीपेड दिखाए ठीक है तो दोखे यार इस तरह से यह कीपेड है इसके बारे में आपको सीखना पड़ेगा कि जब हम यहां से वन दबाएं तो हमारे जो आड़ीन है उसके अंदर वन कैसे जाएगा ठीक है इसके लिए आपको थोड़ा सा सीखना पड़ेगा थोड़ी से प्रोग्रामिंग सीखनी पड़ेगी ज्यादा हाड नहीं है लेकिन आप सीख सकते हो ठीक चलो आगा आते हैं किस तरह के यह यह जोगभी आप बनाया है और इसमें पूरा एक आप मोझ बना सकती यह कर रहा हों कि मोबन जाęगा लेकिन आप चाहें तो हम मोवाईल बना सकते हैं जैसे कि हो यहां पे यह बंदे ने यहां पर कीपेड बनाया भी है और इस तरह से वह चिला भी रहा है तो इस तरह से आप लोग भी बना सकते हैं तो इसका हम लोग बलते हैं यह यहां पर टी डिस्प्ले होती है अगर आप बात करें तो मैं इसको सर्च करके दिखा दोता हो कि यह जो ओले डिस्प्ले हो कि इसले कि पार इसके बारे में जरूरिया अगर आप लोग को वैसे डिवास बना रहा है जिसमें एक श्क्रियन हो तो आप इसका बारे में जरुर्भ सकते हैं और यह छोटी सी स्क्रिण होती है आपको श्रुरत की हिसाब सेRR फिट हो जाएगी आपने अगर ली होगी तो देखा होगा ठीक है इस तरह का जो भी डिजिट अगर आपको कोई भी प्रिंट करवानी है तो इस तरह सो आपको सेवन सेग्मेंट डिस्प्ले को बारे सीखना परेगा ठीक है इसके बाद आते हैं नियोन पीक्सल लेडी आपको यह तो इस पर भी हम लोग देख लिए कि नियोन पीक्सल एलेडी क्या होती है वो भी इस तरह के LED स्ट्रिप्ट है जो कि आपको मैंने पहले बता चुका हूं और सर्वर मोटर के बारे में भी हम लग सीख चुके हैं कि सर्वर मोटर पिछले वीडियों मैंने बताया था कि सर्वर मोटर कैसे काम करता और इसको कैसे सीखने है मैं अगर सही पिक्चर दिखाऊं तो सर्वर मोटर का मैं एक जिफ लाकर देखाते हैं और से आपको पूरी समझ में जाएगे यह जो सर्वर मोटर है वो क्या करता है कि सिर्फ यह 180 डिग्री तक जाएगा फिर वहां से वापस आजाएगा ठीक है सर्वर मोटर यह नहीं कि अगर इस तरह से आपको कहें पर नीड है तो वहां पर लगा सकते हैं ठीक है उसके वाद हम लोग चलते हैं नेटवर्किंग इधर नेट सीर्ड इसके बारे में आप लोग सीख सकते हैं अगर मैं इसके बारे में दिखाऊं तो यह भी एक तरह को आड़ीनों को जैसा ही किट होती है जिसमें की एथरनेट जो भी केवाल होता है उसके द्वारा हम लोग भी कोड को मतलब इंपोर्ट करवा सकते हैं और इसमें उसी तरह से उस्त कर सकते हैं इसको इंपर भी एक वीडियो आएगी वहकं उसके वारे वीडीयो इसके भी वह विडियाया कि ये बहुत भार्टावें अच्छा चीजे तो उसके बारे में भी सिख सकते हैं सिफ्ट रिजिस्टर के बारे में सिख सकते हैं अगर मैं यहाँ पर दिखाऊ हूं सिफ्ट रिजिस्टर हुआ है हम यहाँ पर इमेज दिखाता हूं अब देख सकते हैं सिफ्ट रजिस्टर कुछ इस तरह से रहता हैं आप इसके बारे में सीख देखने हैं और यह बहुत ही अच्छी चीजी है सिफ्ट रजिस्टर आपको अगर सीखेंगा तो समझ में आजाएगा अब मैं यहां पर लिख रहा था ब्लिंक ठीक है ब्लिंक एक एप है जो की आडिनो के साथ अगर आप लोग चाहते हैं कि कोई भी अगर एलडी को हम लोग अपना मॉवाइल से बंद करें और मॉवाइल से ही ओन करें तो उस उस सिच्वेशन में आपको ब्लिंक आना जरूरी है और इस पर भी हम लोग आगे वीडियो लाएंगे अभी ह आप लोग बेसिक सीख लें उसके बाद हम लोग बिलिंक के ओपर वीडियो लाएंगे जब हम लोग नोड एंसी ओ कवर करेंगे तब उसमें बिलिंक का मुलग चलेंगे ठीक है यार तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक करना और अगर ऐसे इन